Hello everyone, welcome back to the channel. Friends, आज मैं एक छोटा सा ओवरव्यू लेके आई हूँ आपके लिए अपने terracegarden का। कौन-कौन से पौधे हैं और क्या कंडीशन चल रही है वो आज आपके संग शेयर करने वाली हूँ। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये देखिए, ये सारे जो फ्लावर्स इस समय खिल रहे हैं पर्सलेन के। तो ये पर्सलेन, ये देखिए कितना बिग साइज़ का आज फ्लावर, अ, ब्लूम किया है, पिंकिश फ्लावर है ये। और ये कैना लिली है, ये इसमें येलो और ऑरेंजिश टाइप के फ्लावर्स आते हैं। तो वो देखिए मैंने एक साइज़ के गमलों में लगा दिए, बहुत सुंदर लगता है क्योंकि, अ, तीन चार दिन की बारिश के बाद जो मौसम अब हुआ है तो ग्रीनरी बहुत अच्छी लगती है। सुबह के टाइम पे जब छत पे आओ तो चिड़िया इतनी च-, चहचहाहट करती हैं, बहुत अच्छा लगता है। और ये है आलमंडा की बेल के जो, जिसमें देखिए आप चींटी देख सकते हैं कितनी, हर फूल के अंदर पचासों चींटियाँ तो घुसी रहती हैं। पता नहीं क्या हो गया है चींटियाँ, अ, हर पौधे हर फूल पे चींटियों का यही हाल है। तो देखिए फ्लावर कितना अच्छे से ब्लूम कर रहे हैं, येलो फ्लावर, मतलब कॉम्बिनेशन भी अच्छा लगता है, येलो ऑरेंज रेड सब कलर के फ्लावर इस टाइम पे ब्लूम कर रहे हैं। और दो सीज़न देखने को मिलता है कि काफ़ी अच्छे, जितना भी फूल ब्लूम होता है पौधों का पूरे अपने ज़ोर शोर से लगा देता है। एक तो ये सितंबर का जो टाइम होता है, इसमें भी ये देखिए छोटे से ये बॉटल है पेप्सी वाली, उसको कट करके फ्लावर लगा दिए हैं। ये कटिंग लगाई थी, येलो कलर का जो पर्सलेन होता है वो है, और ये वाइट वाला चंपा। तो जो सितंबर में जो ब्लूम करता है, आज जो इस टाइम पे जो कर रहा है, और सेकंड जो फरवरी में बसंत का जो टाइम आता है तब बिल्कुल प्लांट फुल ब्लूम पे होता है। हर पौधे जो फूल वाला होता है सब में फ्लावरिंग होती होती है। और ये, ये पेंडनस का है, पेंडनस का एक प्लांट लेके आई थी तो और देखिए जितने सारे इसमें, अ, शूट्स निकल रहे हैं तो कई सारे प्लांट हो जाएँगे। और ये देखिए खजूर है, जो, अ, सर्दियों में खजूर खाते हैं, उसके बाद जो गुठली फेंक दिया था मैंने, इसमें कई सारे मेरे खजूर के यहाँ पौधे उग गए हैं। और ये ड्रेसिना कलर तो देखिए आप कितना, अ, वाइब्रेंट ग्रीन लग रहा है, बहुत सुंदर लश ग्रीन। और ये पौधा ऐसा है, आप, अ, इसमें धूप में भी रख दो और छाया में भी रख दो तो अच्छे से सर्वाइव करता है। और ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये सारी मेरी कटिंग है जो वाइट वाले अपराजिता की है। तो इसमें देखिए नए नए शूट्स निकल रहे हैं, तो जितनी भी कटिंग मैंने लगाई थी सारी लग गई। और कुछ ये सेम के पौधे हैं, ये नई ग्रोथ वाले सेम है, इससे पहले मैंने कई सारी सेम उगा ली है। और ये कुछ कटिंग लगी है तो एक तो थोड़ी सी बेंड हो गई है और एक तो इसके पत्ते जो ठीक लग रहे हैं। और ये देखिए, ये भी एक कटिंग का पौधा है, दो साल पहले कटिंग लगाई थी फाइकस की, बिल्कुल छोटी सी, तो ये इतनी सी ग्रोथ लिया है, ठीक है ना। छोटी सी कटिंग लगाई थी, बिल्कुल छोटी उंगली के बराबर की समझ लीजिए। और ये सिंगोनियम है, सिंगोनियम के गमले में भी मैंने यहाँ पे दो कटिंग लगा दी थी, देख सकते हैं आप, अपराजिता के दो कटिंग मैंने लगाई थी। और देखिए इसकी भी ये नई नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। तो जो वाइट वाला अपराजिता है उसकी कटिंग ईज़िली लग जाती है, थोड़ा सा बारिश के टाइम पे लगाओ तो कटिंग वगैरह जल्दी लग जाती है और कुछ खास मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होती। थोड़ी छोटी सी जो न्यू ग्रोथ होती है उससे उससे पहले की जो ब्रांच होती है लेके बस मिट्टी में दबा दें और बाकी का काम सारा नेचर करता है। बारिश के मौसम में ऑलरेडी बहुत अच्छा टाइम होता है कटिंग वगैरह ग्रो करने का। तो ये देखिए कितना ग्रीन व्यू लग रहा है और कैना लिली कितनी सुंदर लग रही है, सबको सेपरेट कर दिया है अलग अलग करके। और ये देखिए ये गोरी चोरी का है और इसमें येलो कलर के ब्लूम आते हैं। ये पौधा डेढ़ साल का हो गया है और कितना अच्छा सा, और बहुत छोटे से बास्केट में ये बाल्टी होती है दस रुपए वाली, तो वेस्ट मटेरियल समझ लीजिए इसमें लगा दिया है और कितना ऊंचा हो गया है। अभी ब्लूम तो नहीं आया है क्योंकि ये जो पौधा है ना ये बीज से उगा हुआ पौधा है, बहुत छोटा पौधा था क्योंकि बीज से उगा था, जहाँ पर इसका एक मेन पेड़ था उसी के नीचे कई सारे पौधे थे, तो एक ये रह गया। और ये देखिए ये भी एक फूल वाला पौधा है, इसकी स्टेम्स में फूल आती हैं। तो इसके देखिए बेबी पप्स निकल के काफ़ी मात्रा में हो गए, दो से तीन बल्ब थे इसके, अब बहुत घना घना सा हो गया है। लेकिन इसको अभी सेपरेट नहीं करेंगे, इसी ये इसी में रहेगा। और भिनी भिनी खुशबू आती है उसमें। और ये देखिए ये मेरा एलोवेरा, और कितना ह्यूज प्लांट है। ये मदर प्लांट नहीं है, ये उसका एक बेबी पफ निकाल के मैंने इसमें सेपरेट किया था, तो कितना ह्यूज हो गया है, आप इसकी ऊंचाई देख के समझ सकते हैं। सिंगल प्लांट है, अभी इसके बेबी प्लांट प्रोड्यूस नहीं हुए हैं। और ये पर्सलिन, पर्सलिन तो मैंने सारे हटा दिए, बहुत सारे पर्सलिन थे और फिर मैंने उसको हटा के मिट्टी में दबा दिए हैं और गल के बस कंपोस्टिंग हो जाए, क्योंकि अब मुझे ना तैयारी करनी है विंटर के फ्लावरिंग के लिए, तो जो अभी से ये सब हटाएंगे तो ये सब टाइम लेता है, तो उस हिसाब से ये गल जाएगा धीरे धीरे। और ये देखिए ये है करेला, इसके करेले तो तीन से चार ये निकल चुके हैं और मैंने थोड़ा हार्वेस्ट भी कर लिया है। एक शॉर्ट वीडियो में मैंने इसको थोड़ा सा शूट किया था, तीन करेले थे तब, और बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, बिल्कुल देख सकते हैं आप कितनी छोटी सी स्टेम है इसकी। और ये देखिए नई नई रूट निकल रही है। और ये इस गमले में लगा है, इसमें तीन से चार पौधे हैं और बहुत बस ऐसे ये सो प्लांट के तौर पे लगा है।
और ये एक्जोरा है पिंक कलर का, देखिए कितना बुशी हो गया है, फ़िलहाल इसमें कोई बर्ड नहीं है और फ्लावर पे नहीं है अभी, लेकिन देखने में बहुत सुंदर है। और इसके बगल में आप ये देख सकते हैं, ये है रेड ब्लूम एक्जोरा, बिल्कुल रेड कलर का है। और इसका पूरा मैं आपके संग जर्नी शेयर करूँगी कि ये किस तरह पे ब्लूम पे आया है। बिल्कुल मतलब जिसका आपको स्टार्टिंग पॉइंट में दिखाऊँगी कि कैसा था और कैसे आप देखिए इसमें ब्लूमिंग आ गई है। और इस जो बगल में रखा है इस पौधे की मैं आपको कहानी बता दूँ। ये है पपाया का प्लांट जो कि शीट से लगा है, कंपोस्टिंग में शीट था तो ये इस गमले पे, मेन गमले में उग गया। और फिर देखिए इसी जगह पे ये उगा हुआ था, मैंने दो से तीन दिन पहले ही इसको निकाल दिया है, लेकिन जब मैंने इसको निकाल के रखा तो बस बारिश बंद और इतनी तेज़ धूप हो रही है कि अभी देखिए ये पौधा सरवाइव कर जाएगा तो अच्छी बात है। देखिए पत्ती तो इसकी अभी ऊपर की ठीक है, पर ये वाली थोड़ी सी पीली लग रही है। तो देखते हैं कल चल जाएगा तो अच्छा है। और ये बीज से उग गया है तो अपने आप फ्री ऑफ कॉस्ट का जो पौधा मुझे मिल गया है। और ये जी देखिए ये रेड वाला एक्जोरा बिल्कुल बंचेस में फ्लावर आते हैं और देखिए इसकी ग्रोथ कितनी अच्छी हो गई है। तो फुल जर्नी शेयर करूँगी इसके साथ। और ये है पार्चुला का। और फ्रेंड्स मैं दिखा दूँ आपको कि ये जो गमला है ये कनेर का है। देखिए येलो कलर के कनेर का पौधा है, ये भी बीज से उगाया हुआ पौधा है। ये दो प्लांट है इसमें मेरे पास। और इसमें जो फ्लावर आता है ना, ये भी नीचे वाली किसी भी स्टेम में फ्लावर नहीं आ रहा है, फ्लावर आ रहा है ऊपर, एकदम ऊपर में फ्लावर आता है। और इस वाले जो ये एक दूसरा पौधा है इसमें तो बहुत ब्रांचेस हैं और देखिए कलियां आप देख सकते हैं, हर ब्रांच में कली है। और इस तरह का जो शीट पॉट होता है तो इसको मैं तोड़ के फेंक देती हूँ ताकि ये और इस मतलब ये शीट पॉट बनाने लगेगा तो फिर इसमें कलियां थोड़ी कम आएंगी। तो और ये दिखाई, ये दिखाऊँ मैं आपको, ये वाला पौधा बहुत ऊंचे ऊंचे ब्रांच पे इसमें आती हैं। और यकीन मानिए ये छत पे लगा है और एक छोटे से गमले में, मतलब इतना बड़ा प्लांट आप देख सकते हैं कि कितनी ऊंचाई इसकी हो रखी है। और ये है अजवाइन का प्लांट। इसको अजवाइन देसी भाषा में तो क्योंकि हम खुशबू बिल्कुल अजवाइन की तरह देता है, पर इसका कोई दूसरा नाम है। और ये जो आप पीछे गमला देख रहे हैं ये मैंने कटिंग लगाई है तुलसी की, और एक ये देखिए बीज से उगाया है एक पौधा दूसरा। और तो ये दो कटिंग आपको मैं बताऊंगी कि जब फुल अपडेट दे दूंगी।
कि कैसे लगा सकते हैं, अगर तुलसी के बीज वगैरह नहीं है, कहीं से तुलसी मिल जाए आप लगा सकते हैं। और ये देखिए इसमें वाइट फ्लाइज होती है ना, बारिश के बाद कई सारे कीड़े अटैक करते हैं, तो वो इसने कर दिया है। और ये कलंचू कलंचू की मैंने कटिंग लगा दी है। और जो कटिंग लगाने के बाद क्या होता है ना, ऊपर से हमने स्टेम तोड़ दी थी, तो एक जगह से तोड़ो तो दो साइड में दो ब्रांचेस निकलने लगती हैं, तो इससे पौधा भी बुशी होता है और ब्रांचेस भी आ, मतलब कई सारी हो जाती हैं। तो ये देखिए कटिंग एक ये लगा दी, ये देखिए कटिंग, अब कटिंग बिल्कुल लग गई है। तो ये देखिए दो प्लांट है बिल्कुल रेडी हो गए हैं। और देखिए इसके साथ एक लीफ भी टूट गई थी, लीफ भी मैंने दबा दी है, लीफ से भी ये प्लांट जर्मिनेट हो जाता है। तो ये देखिए, चलिए इसको रख देते हैं। और ये साइड में आप देख सकते हैं ये स्नेक प्लांट, ये भी मेरा एक लीफ कटिंग के मीडियम से मैंने इसको ग्रो किया हुआ है। ये भी मेरी कटिंग है अपराजिता की, ये भी लग गई है। तो कई सारे प्लांट अब बन गए हैं अपराजिता के मेरे पास। और ये देखिए आज हिबिस्कस में सिर्फ दो ही फ्लावर है, वरना कोई दिन ऐसा नहीं हो रहा था कि जिस दिन इसमें छः से सात फ्लावर ना आ रहे हों। तेज़ धूप हो गई है। तो देखिए कितना वाइब्रेंट कलर आ रहा है ना इसमें, बिल्कुल रेड। और एक इसके मेरे पास ना चार से पाँच पौधे हैं जिसमें ब्लूमिंग बहुत अच्छे से आती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस प्लांट का मैं दिखा दूँ। ये देखिए ये गेंदे के पत्ती, गेंदे में कोई फंगस वगैरह हो गया है, इसमें जो सूड़ी वगैरह होती है वो भी लग जाती है। इसी के साथ ये देखिए बैंगन लगा है, बैंगन में अब फ्लावरिंग, ये पहला फूल है जो आज ब्लूम किया हुआ है। तो सूड़ी अटैक कर गई है, कैटरपिलर भी हो गया है। तो ये सब पूरा हार्म करते हैं। और ये दूसरे पौधे हैं, सब एक साथ नहीं है, अलग-अलग हैं। तो जो ये मैं लेके आई थी पॉली हाउस का विज़िट का वीडियो मैंने डाला था, वहाँ से नर्सरी से छोटे-छोटे पौध लेके आई थी। तो अब वो काफ़ी बड़ी हो गई हैं, अब उसी में है जो फ्लावरिंग हो रही है। और फ्रेंड्स ये दिखाऊँ मैं आपको चींटियाँ, चींटियाँ तो पूछिए नहीं, शायद दिख रही हैं, जूम करके मैं दिखाती हूँ। ये देखती बिल्कुल लाइन से, मतलब पता नहीं क्या मिलता है इनको खाने के लिए, बनी रहती हैं। और इधर पे देखिए, इधर भी ये सेम है, काफ़ी पहले की ये है, एक महीने से ऊपर हो गया इसमें सेम लगा हुआ है। वैसे सेम तो सर्दियों में ही आती है। और ये देखिए ये मेरी कॉर्न, कॉर्न के यहाँ पर मेरे पास तीन से चार पौधे हैं, सभी में कॉर्न लगी है। लेकिन गलती ये हो गई, जो पहला भुट्टा था ना, हम लोगों ने एक्साइटमेंट में तोड़ लिया और उसमें आधे में तो बीज निकले और आधा तो बिल्कुल ऐसे ही निकल गया। लेकिन चींटियाँ अभी भी आपको दिखाऊंगी, इसमें पूरे में चींटियों ने पूरा अपना घर बना लिया है, समझ लीजिए। इसमें इस बार ना मैंने सोचा इस बार मैं गेंदे खूब सारे लगाऊंगी, तो मैं गेंदे की पौध लेके आई हूँ और सब में गमलों में एक एक गेंदे ज़रूर लगा दी मैंने।
और इधर मेरे जो कम जो धूप पसंद है, जैसे ये स्पाइडर प्लांट आप देख सकते हैं, इसमें देखिए रनर निकल रहे हैं कई सारे। लास्ट वाले जो रनर निकले थे वो कोई भी मैं ग्रो नहीं कर पाई। और ये एक पौधा बिल्कुल बेकार हो रहा है। देखिए कैटरपिलर जो सूंडी होती है ना, उस तरह का इसमें अटैक करा है, पत्तियाँ खा जाता है ये, बिल्कुल छेद छेद कर दिया। इतना इतना सुंदर पौधा हो जाता है, पर बरसात का ये है हाल की इसमें ये देखिए आप, इसका ये मल है जो कैटरपिलर का। और ये एक रियो वाला प्लांट है, ये वेरीगेटेड है, प्लेन भी है मेरा। लेकिन क्या हो गया इस समय जो तीन चार दिन की लगातार बारिश रही और छत पे रखा रहा है पौधा तो बिल्कुल गल गया है। अभी उसके बेबी प्लांट्स हैं छोटे छोटे, सर्वाइव कर जाएगा। और ये स्नेक प्लांट है जो मदर प्लांट से मैंने अलग करके इसको रख दिया है यहीं पे साइड में। थोड़ी सी यहाँ पे शेड रहती है, क्योंकि इसके बगल में एक नीम का प्लांट है तो उससे शेड आती है, तो यहाँ थोड़ा शेड। और ये देखिए एक ये कटिंग लगा दी है मैंने। और ये देखिए मतलब ब्लूम तो पूछिए नहीं, कितना अच्छा लग रहा है इस टाइम पे। छत पे आओ तो फ्लावरिंग फ्लावर दिखाई देते हैं। और ये मेरी एक कटिंग है बोगनविलिया प्लांट की, और शेयर किया था आपके संग वीडियो, तो अच्छे से ये भी ग्रो करा। देखिए इसमें भी मैंने गेंदा लगा दिया। ऑलमोस्ट मैंने जितने भी अपने गमले हैं मोस्टली मैंने गेंदे सब में लगा दिए हैं। और ये देखिए टर्टल हार्ट वाली जो वाइन होती है वो। और ये भी, ये पौधा बिल्कुल बीमार हो गया था, बिल्कुल बीमार, मतलब पत्तियाँ इतनी मुड़ गई थी और बस इसका इलाज चल रहा है, ठीक हो जाएगा तो अच्छी बात है। और ये मेरा सफ़ेद कलर वाला जो हिबिस्कस है, तो इसमें भी देखिए कलियाँ बहुत है और इसमें भी मैंने एक से दो गेंदे लगा दिए हैं, क्योंकि देखिए थोड़े दिन बाद क्या होगा, सर्दियों में ये डोरमेंसी में चले जाएंगे हिबिस्कस वाले प्लांट, तो जो गेंदे हैं उनका मौसम आ जाएगा। तो फिर इसी में देखिए इसमें एक में कली भी आ गई है। बस हल्की जब सर्दियाँ आएंगी तब तक ये गेंदे ब्लूम करने वाले हैं। और अभी जो मेरे कुछ गेंदे के पौधे ख़राब हो गए हैं, फंगस लग गई है, उसका भी ट्रीटमेंट मैं करूँगी। तो ये देखिए मेरी छोटी सी बगिया छत पे कितना ग्रीन व्यू है यहाँ से। तो चलिए दूसरा कॉर्नर भी दिखाती हूँ आपको। और फ्रेंड्स ये नए मेहमान हैं हमारे यहाँ के, हमारी बगिया के। ये बिल्कुल फूल ऐसे लगते हैं जैसे दिया और बाती। तो एक कॉर्नर ये है, ये ग्रीन कॉर्नर हो गया है। यहाँ पर मैंने जितनी बेल वाली मोस्टली है ऊपर चढ़ा दी, क्योंकि यहाँ पर सपोर्ट देने के लिए ऊपर से हमने कील बांध के रस्सी बांधी है, तो जाके जो बेल वाली है ऊपर चढ़ जाए। और ये सारे जो गुल दोपहरी वाले फूल होते हैं वो लगे हैं और बहुत अच्छे कलर का फूल आता है इसमें। और ये मेरा है ऑरेंज कलर वाला हिबिस्कस। जब नया लेके आए थे तो पहले दिन तो बड़ी अच्छी सी बर्ड थी, कुछ दिन बाद ब्लूम करी, फिर उसके बाद अभी तो कोई फ्लावर नहीं आ रहा है। तो ये एक जंगल टाइप का क्रिएट हो गया। यहाँ जितने बेल वाले पौधे हैं यहाँ लगा दिए हैं मैंने, ये पर्पल कलर वाली अपराजिता।
तो ये देखिए बहुत प्यारा कलर, बिल्कुल डार्क पर्पल कलर का है और इसमें ये जो फूल जब सूख जाते हैं तो इसमें फलियां लगने लगती हैं। और ये बैंगन, बस इक्का दुक्का हर जगह मैंने बैंगन लगा दिए हैं। और यहाँ बैंगन के बगल में देखते हैं, ये देखिए ये भी गेंदा है और ये देखिए ये इरेंथीमम है, वेरीगेटेड लीव्स होती हैं इसमें, दो तरह के इरेंथीमम है अभी मेरे पास। और फ्रेंड्स इस फूल का साइज़ तो देखिए आप, ये रेड वाला हिबिस्कस, तो हिबिस्कस के मेरे पास छः से सात प्लांट हैं और वैरायटी भी चार से पाँच अब हो गई हैं। और ये एक जंगली घासनुमा बेल है, तो बस ऐसे ही चढ़ा दी है ग्रीन लुक देने के लिए। और इधर कैना लिली, उसके बगल में आप देख सकते हैं अनार का पौधा भी बहुत बढ़िया बड़ा हो रहा है धीरे धीरे। और ये बोगनविलिया, लेकिन बोगनविला जब से मैं लेके आई हूँ एक ही बार ब्लूम किया है, उसके बाद पत्तियाँ बहुत आ, बहुत सारी आती है पर ब्लूमिंग नहीं आती है इसमें। और यहाँ से मैंने टिप्स तोड़ दी थी तो एक से दो, मतलब पौधा को अगर आपको बुशी बनाना है, घना बनाना है तो बस आप टिप्स तोड़ दो, तो एक से आप तोड़ोगे तो एक की जगह आपको दो ब्रांचेस मिल जाएंगी। और फ्रेंड्स ये कद्दू का बीज यहाँ पे डाल दिया था तो ये जर्मिनेट हो गया है। और उसके बगल में ये कुछ शीट्स के थ्रू ग्रो की हुई तुलसी है, तो अभी ज़्यादा बड़ी नहीं है पर बुशी करने के लिए हम इसकी टिप्स तोड़ते रहते हैं। और ये देखिए आप, ये एक चीकू का पौधा है पर आज तक इसमें कोई चीकू नहीं आए हैं। काफ़ी बड़ा था तो मैंने क्या किया, ये जो ग्राफ्टिंग वाला होता है ना, ये वो वाला पौधा है, तो मैंने इसको ऊपर से ट्रिम कर दिया था, तो ये नए शूट्स निकल आए। बारिश का ये तो फ़ायदा होता है, कुछ भी आप प्लांट के संग मतलब कर लो तो मरते नहीं हैं, अच्छे से फिर दोबारा ग्रोथ ले लेते हैं। और ये कुछ सेम है। और यहाँ पे देखिए ये भुट्टा लगे हुए हैं, इसमें एक पौधे में दो भुट्टे हैं, पर आपको चींटियों के दर्शन कराते हैं। यहाँ पे चींटियाँ बहुत हैं, तो इसी चक्कर में मैंने जो पहला भुट्टा निकला था वो मैंने तोड़ लिया था कि हो सकता है हम लोग को तो दाने भी खाने को ना मिले और चींटियाँ ही सारा चट कर जाएं। और ये जो भुट्टा है ना, ये सबसे पहले जो पेड़ निकला था भुट्टे का, तो वो ये है, उससे हमने एक भुट्टा तोड़ लिया। उसके बाद भी देखिए इसमें तीन से चार अभी मुझे लग रहा है कि अभी नए जो भुट्टे नए नए छोटे छोटे से वो लगेंगे इसमें। तो ये पौधा नहीं, इसको कुछ हार्म नहीं किया, कुछ छेड़ा नहीं है बस। और फ्रेंड्स ये ईयर, शायद इसको एलिफेंट ईयर बोलते हैं, ये वो प्लांट है। तो फ्रेंड्स ये था मेरा छोटा सा बगिया का ओवरव्यू। तो कैसा लगा आपको कमेंट करके बता देना, और अगर आपको मेरा बालकनी का गार्डन देखना है तो एक कमेंट ज़रूर कर देना, वो भी मैं आपके संग शेयर करूँगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, टिल then bye bye.